ये मैं तीस साल से दुकान कर रहा हूँ या और मैं मेरे बुजुर्गों को और सभी को बच्चों को मैं कमा के इसी से रोटी रोजी दे रहा हूँ और एक हज़ार घरों की बस्ती है और मेरे अकेले पर ही कार्रवाई की जा रही है।
ये कार्रवाई पर्सनल हो रही है महादेव प्रसाद की, नहीं कि सामूहिक मामला है, प्रशासन का मिली भक्ति का मामला है इनका।
अतिक्रमण हटाने के लिए भागते हैं और महादेव पर आ जाते हैं। इसी कल्ले को क्यों परेशान करते हो?
पुलिस वाले दबाव बना के साइन करा के ले गए थे एप्लीकेशन पे।
हमारी कोई कौन कार्रवाई करे, हमारा बेटा ने मार में भाग रहा।
आज मौके पर जब टीम अतिक्रमण हटाने गई तो विरोध किया गया और गांव के कुछ लोगों के द्वारा भी विरोध किया गया और कानून व्यवस्था ना बिगड़े उसको देखते हुए हमारे पटवारी और जो टीम गई थी वो वापस लौट आए। अकेले व्यक्ति का नहीं है ऐसा, देखिए जैसा अतिक्रमण है वो धीरे धीरे प्रक्रिया के अधीन ही हटाया जाता है। ऐसा नहीं है कि हम रातों रात कोई पूरा गांव का अतिक्रमण हटा दें या ऐसा है, ये तो प्रक्रिया होती है और एक एक करके ही हटाए जाते हैं। तो ऐसा जो गांव का कहना मैं नहीं मानता कि ऐसा कोई हमने किसी को टारगेट किया। और इसका
ग्रामीणों के द्वारा और जो परिवार था वहाँ पर उनके द्वारा ही विरोध किया, केवल इसी कारण किया गया था कि वह अकेले पर कार्रवाई हो रही है। अगर कार्रवाई प्रशासन को करनी है तो सभी पर करे, समानता से करे।
देखिए, एक साथ इतना बड़ा अतिक्रमण हटाना व्यवहारिक भी नहीं होता है कि आप सौ घरों को एक दिन में करें। इसके लिए पूरी प्लानिंग और पूरा उच्च अधिकारियों से अनुमति जैसी कई चीज़ों की आवश्यकता होती है। तो गांव वालों की तो मांग ये रह सकती है कि सबका हटाया जाए। हाँ, सबको हटाएंगे हम, लेकिन हटाना तो एक के बाद एक ही पड़ेगा। इस तरीके से तो नहीं हो सकता कि हम आज जाते ही सौ घर तोड़ डालें एक साथ।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं bintu कुमार और आज हम ग्राम पंचायत अजबपुरा के अंबेडकर जो कॉलोनी है यहां पर पहुंचे हैं। यहां पर काफ़ी ग्रामीण हैं वो एकत्रित हो रहे हैं। यहां जो मामला है मैं बता दूं आप लोगों को, यहां अतिक्रमण हटाने का मामला था। अतिक्रमण भी जो गोचर भूमि में जो अतिक्रमण हो रहा था उसको हटाना हटाने के लिए यहाँ ग्राम पंचायत अजबपुरा में पहुंचा था प्रशासन, पुलिस प्रशासन और राजस्व विभाग के जो कर्मचारी और अधिकारी थे वो मौके पर पहुंचे थे। आखिरकार क्या है पूरा मामला, यहाँ पर जो पीड़ित परिवार है उससे हम जानने की कोशिश करते हैं। आप देख सकते हैं मेरे पीछे जो ये दुकान है, इस दुकान को प्रशासन यहाँ से हटाने के लिए जो गोचर भूमि में स्थित है इसको हटाने के लिए आया है। आखिरकार ये जो यहाँ के जो ग्रामीण है वो ही हमको ये बता रहे हैं कि जो कॉलोनी है, ये अंबेडकर कॉलोनी जो है, ये पूरी जो कॉलोनी है वो गोचर भूमि में बसी हुई है।
जबकि यहाँ पर भेदभाव का आरोप इस तरीके से इन ग्रामीणों के द्वारा प्रशासन के ऊपर लगाया जा रहा है। वो ये ग्रामीण बताते हैं कि आखिरकार एक व्यक्ति पर ही ये कार्रवाई क्यों हो रही है, होनी चाहिए तो सब पे होनी चाहिए। और जो पीड़ित व्यक्ति है जिस पर प्रशासन कार्रवाई करना चाह रहा था, उससे भी जानने की कोशिश करेंगे। क्या नाम है सर आपका?
महादेव प्रसाद रेगर है, सनोप श्री खैराती मल रेगर है।
महादेव जी, ये बताइए कि जो कार्रवाई हो रही है अतिक्रमण हटाने की प्रशासन के द्वारा, क्या है ये पूरा मामला? जैसे
सर ये मैं तीस साल से दुकान कर रहा हूँ या और मैं मेरे बुजुर्गों को और सभी को बच्चों को मैं कमा के इसी से रोटी रोजी दे रहा हूँ और एक हज़ार घरों की बस्ती है और मेरे अकेले पर ही कार्रवाई की जा रही है और प्रशासन आता है, मेरे को अकेले को परेशान करता है और ये पास में खेत ले रखे हैं दो सोनलाल और राधेश्याम रेगर। इसी व्यक्ति ने पर उसके ऊपर प्रशासन पे जाकर दबाव डलवाते हैं और प्रशासन को यहाँ भेजते हैं। एक दुकान सोलह आठ अट्ठारह आठ दो हज़ार इक्कीस को फुड़वा दिया। मैंने जयपुर गया था, मेरी मिसेज को बीमार हो गई थी।
मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जो अंबेडकर जो कॉलोनी है, ये कॉलोनी जो बसी हुई है, ये किस में बसी हुई है पूरी कॉलोनी?
ये चारा भूमि में बस ही हुए साहब।
पूरी कॉलोनी है वो।
हाँ जी सर, एक हज़ार घरों की।
फिर आप ही पे अकेले पर कार्रवाई क्यों हो रही है प्रशासन की ये, जबकि
ये खेत की वजह से कर रहे हैं सर, खेत वाले करवाने प्रशासन को दिलाओ ला के कैसे भी।
जबकि अतिक्रमण तो पूरी कॉलोनी में है, वो पूरा ही अवैध है अगर हटे तो।
हाँ मैं पर पंचायत वालों को ऐसे बोल दिया कि मीणों से लेकर नड़े तक ही हटा दो, जैसे मेरी दुकान को हटाए ने, जैसे दोनों तरफों से हटा दो, मैं हटाने के लिए मंजूर हो रहा हूँ, इसके लिए मना ना कर रहा हूँ मैं।
तो ये लोग जो अभी पीड़ित जो है हमारे साथ, ये बता रहे हैं कि अगर कार्रवाई प्रशासन को करनी है तो पूरी गोचर भूमि है वो फर्स्ट में जहाँ से स्टार्ट होता है वहाँ से ही कार्रवाई करे और समानता के साथ कार्रवाई करे। आखिरकार एक व्यक्ति को ही इस पर परेशान क्यों किया जा रहा है प्रशासन के द्वारा?
परेशानी कर रहे हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने ग्रामीण यहाँ एकत्रित हैं। यहाँ के जो जागरूक व्यक्ति हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। क्या नाम है सर आपका?
मुकेश कुमार सैनी।
मुकेश जी, ये बताइए आखिरकार प्रशासन के द्वारा एक व्यक्ति पर ही क्यों कार्रवाई हो रही है?
ये पर्सनली इसी प्रकार हो रही नहीं कि सामूहिक। अब ये कॉलोनी बसी थी इंदिरा आवास कॉलोनी के नाम से सन पिचानवे के पिचानवे बसी थी। उसके बाद में सभी यहीं रह रहे मकान बना के। इनके मतलब बच्चे नौकरी भी लग रहे हैं, धंधा भी कमा रहे हैं, प्लॉटों पे लोन भी उठा रहे हैं और बीच में प्रशासन को भी समझाया, पंचायत को भी, लेकिन ये तो पर्सनली इसी के ऊपर कार्रवाई कर रहे हैं।
क्यों आखिरकार ये क्या है, क्या अंदरूनी मामला है?
अब इनका आपस में है, पंचायत इनका मामला है, प्रशासन का मिली भक्ति का मामला है इनका।
एक व्यक्ति को क्यों इस तरीके से कार्रवाई?
देख लो आपके सामने ना, दूसरी ओर मतलब अब कोरोना में गाइडलाइन में यह था कोई मामला हो हल्का किया जाए, सब दो साल से परेशान है। भाई हम तहसीलदार से मेरी मुलाकात हुई, साहब सात दिन का टाइम दो, सात दिन का टाइम लेके तहसीलदार ने पीछे से मतलब कार्रवाई करवा दी।
तो आज प्रशासन जो पुलिस प्रशासन भी आया था, तहसीलदार जी,
अब मैं तो घर से बक के आया हूँ, अब इतनी इकट्ठी भीड़ क्यों हो रही है, क्या हो गया, तब मैं घर से बक के आया हूँ। आखिर गरीब आदमी इनकी कौन खेती बाड़ी थोड़ी है, ये अपना जीवन यापन कर रहे हैं। इनके बीघा दो बीघा वो कहीं इनका गुजारा हो जाए।
ये लोग भी बता रहे हैं जैसे अगर कार्रवाई करनी है तो सभी पर कार्रवाई करें।
ये सामूहिक हो ना, तीस फुट रोड के इधर पंद्रह फुट इधर पंद्रह तीस करो आर पार।
कौन सी खरीदी हुई जमीन है तो रोकी हुई जमीन है।
ये जो सड़क है अंबेडकर कॉलोनी से गुजर के जाता है, ये सड़क कहाँ जाती है?
ये जा रहे अंदर बाजार, इधर गुड़िया हनुमान जी मंडावरा।
तो इन लोगों का स्पष्ट आरोप है प्रशासन पे। प्रशासन अगर कार्रवाई करना चाह रहा है तो सभी पर समानता से कार्रवाई करे।
ये कार्रवाई पर्सनल हो रही है, ये कार्रवाई पर्सनल हो रही है महादेव प्रसाद की, नहीं कि सामूहिक।
आज प्रशासन, आज प्रशासन आया था हटाने के लिए, फिर क्या कहा आपको?
मैं सर ऐसे बोला उसको, मैंने तीस साल से यहाँ दुकान कर रखा हूँ और मेरी विशेष एक ही व्यक्ति पर परेशान डाल रहे हैं और मैं मेरे बालों टाबर बच टाबरों को और मेरे बुढ़ बुजुर्गों को कमा के रोटी रोजी दे रहा हूँ इनसे। और और दो जने परेशानी कर रखे हैं और तीस नो एप्लीकेशन दे रखे हैं, उसका हमारा कोई जवाब नहीं। पंचायत वाले भी कोई जवाब नहीं दे रहे हैं, पंचायत में दे रखे हैं, तहसीलदार के पास दे रखे हैं, एसडीएम साहब के पास दे रखे हैं, कलेक्टर साहब पास दे रखे हैं, इनका कोई जवाब नहीं हमारे को। एक ही व्यक्ति पर मेरे पर प्रशासन ने दबाव डाल रखा है, मेरे को परेशानी कर रखा है बार।
आखिरकार आप बता रहे हैं अकेले व्यक्ति पर पूरा दबाव बना रखे है अतिक्रमण हटाने के लिए, क्यों, क्या ऐसे क्या है इसमें, जैसे क्यों दबाव बना रहे हैं इस तरीके से आप
ये खे, खेत वाले कर रखे हैं, पीछे फ्रंट पे आने के लिए चाह रहे हैं ये सर।
कि आगे से दुकान हट जाए तो फ्रंट पे?
आगे से दुकान हट जाए तो हम फ्रंट पे आ जाएंगे सर। उसको भैरू जी को मंदिर को तोड़ दिया, तोड़ दिया। देखो इधर दिखाता हूँ सर,
तो मैं बताना चाह रहा हूँ कि प्रशासन जिस तरीके से कार्रवाई कर रहे हैं, ये लोग असंतुष्ट हैं। यहाँ के जो लोग हैं वो अगर कार्रवाई, और ये लोग बता रहे हैं कि यहाँ पर मंदिर भी था, उसको भी क्या किसका मंदिर था ये?
ये भैरू जी का मंदिर है, इसको तोड़ दिया। भैरू जी का, भैरू जी का मंदिर था, इसको तोड़ दिया, इसको भी।
तो आप देख सकते हैं काफ़ी परेशान हैं ये लोग। और भी यहाँ पर जो कॉलोनी, कॉलोनी के जो लोग हैं यहाँ पर वो मौजूद हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करते हैं। सर, जिस तरीके से जो कार्रवाई हो रही है प्रशासन के द्वारा, इन पे अकेले पे जो कार्रवाई हो रही है, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
इसको जा परेशान कर रहे हैं साहब कि जय इकल्ला खेत वाले हैं नहीं, दो जने खेत लिए हैं, तीस साल से पचास साल से सात पीढ़ी हो गई उन्हें की जमी वालों को, चमारिया की जमी थी, आई दो जने ने ले लिए, भगवान साहिब और उसको राधेश्याम मास्टर को और उसको सोनलाल को, उसको लेके जमी। और जब फ्रंट में आने के लिए पहले भी तोड़ गया, हमारे को एक महीना हो गया एप्लीकेशन लगाया, हमारा कोई जवाब नहीं। अतिक्रमण हटाने के लिए भागते हैं, महादेव पर आ जाते हैं। हैं? हम तैयार हैं, ठेठ से ठेठ से एप्लीकेशन लगाई दी है, तीस फुट का रोड चौड़ा कर दो, हम हटा देंगे, आज ही हटा देंगे। इसी कल्ले को क्यों परेशान करते हो?
तो आप देख सकते हैं अकेला परिवार है महादेव जी का, प्रशासन के द्वारा इन पर ही अकेले पर कार्रवाई। ये लोग कह रहे हैं कि अगर कार्रवाई प्रशासन को करनी है तो जहाँ से रोड प्रारंभ हो रहा है, शुरू हो रहा है, वहाँ से जितना प्रशासन को लेना चाहिए वहाँ से हटाकर लेकर आए, अकेले बीच में क्यों कर रहे हैं कार्रवाई? और भी यहाँ पर हमारे स्थानीय जो लोग हैं वो मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करें। सर, आप जिस तरीके से प्रशासन जो कार्रवाई कर रहा है, इस कार्रवाई से संतुष्ट हैं जैसे?
संतुष्ट हैं ये सब। पिछली बार भी एक महीने पहले भी अति तोड़ के गए थे अतिक्रमण बिना नोटिस और पुलिस वाले दबाव बना के सहन करा के ले गए थे एप्लीकेशन पे। जिस दिन भी है ना, ये था नहीं, जयपुर गया हुआ था, मिसेज बीमार थी और एक बच्ची है ये इसकी, और जब कैसे भी गुजारा कर रहा है एक का, और बस मैं तो यही कहना चाहता हूँ बस।
तो आप देख सकते हैं यहाँ के जो स्थानीय लोग भी हैं, मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा एक बार घुमा के दिखाए चारों तरफ जितने लोग यहाँ असंतुष्ट हैं, क्योंकि महादेव प्रसाद के ऊपर जो कार्रवाई प्रशासन के द्वारा की जा रही है, इससे यहाँ के जो लोग हैं वो बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं है जिस तरीके से। और आज प्रशासन फिर अतिक्रमण को यहाँ जो दुकान थी गोचर भूमि में स्थित है, इस दुकान को हटाने के लिए आए थे, लेकिन कुछ कारणों की वजह से फिर उनको वापस लौटना पड़ा। जिस तरीके से यहाँ पे इन लोगों ने विरोध किया प्रशासन का कि अकेले महादेव पर ही इस तरीके की कार्रवाई क्यों, अगर कार्रवाई ही करनी है प्रशासन को तो सभी पर समानता से कार्रवाई की जाए। और भी यहाँ पर महिलाएं भी हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करें। माता जी, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम दाफा देवी।
माता जी, जिस तरीके से प्रशासन कार्रवाई कर रहा है इससे संतुष्ट हैं आप?
अजी मारी तो कोई कौन करे कार्रवाई, कौन कौन हमारी कोई कार्रवाई कौन करे हैं, हमारी कोई कौन कार्रवाई करे, हमारा बेटा ने मार में भाग रहा।
तो आप देख सकते हैं ये महादेव जी की माता जी हैं जो सही तरीके से, जिस तरीके से बेटे की अगर जैसे दुकान जा रही है तो बिल्कुल भावुक नज़र आ रही है। और मैं एक बार दिखाना चाहूँगा, मैं इधर से जो दुकान थी, इन्होंने दुकान प्रशासन ने खाली भी करवा ली थी, ये देखो इधर से पूर्ण रूप से। और पहले भी एक दुकान जो पहले जो कार्रवाई की थी उसमें ये दुकान इधर से एक दुकान इन्होंने तोड़ी थी और ये उस समय भरी हुई थी दुकान, इस तरीके से ये बता रहे हैं ग्रामीण। सामान भरा हुआ था इसमें और प्रशासन का जो पीला पंजा था वो इस पे चला। लेकिन आज जिस तरीके से स्थानीय लोगों ने जो विरोध किया उसके चलते ये कार्रवाई स्थगित हुई और विरोध कर रहे हैं यहाँ के लोग कि जिस तरीके से महादेव जी पर जो कार्रवाई हो रही है वो गलत है, इस तरीके से हम यहाँ नहीं होने देंगे। हालांकि हमारे साथ नारायणपुर तहसीलदार रामचंद्र गुजर जी हैं, इनसे जानना चाहेंगे आज ग्राम पंचायत अजबपुरा में अंबेडकर कॉलोनी में अतिक्रमण हटाने के लिए प्रशासन वहां पहुंचा था, आखिरकार क्या है पूरा मामला, ये हमको पूरे जो मामला है उसके बारे में बताएंगे। सर, आज जो अतिक्रमण हटाने के लिए गया प्रशासन, क्या है पूरा मामला ये?
ये नाइन्टी वन कार्रवाई के आदेश के बाद में हमें उनका अतिक्रमण हटाना था। पूर्व में भी हम एक बार गए थे और एक दुकान को तोड़ा था। दूसरी दुकान के लिए अतिक्रमी ने ये निवेदन किया था कि वो अपना सामान हटा लेगा और बिजली कनेक्शन हटा लेगा, इसका समय दिया जाए। उसको पर्याप्त समय देने के बाद हमने उसको नोटिस भी दिया था, लेकिन उस नोटिस के जवाब देने के बाद भी उस व्यक्ति के द्वारा आज मौके पर जब टीम अतिक्रमण हटाने गई तो विरोध किया गया और गांव के कुछ लोगों के द्वारा भी विरोध किया गया और कानून व्यवस्था ना बिगड़े उसको देखते हुए हमारे पटवारी और जो टीम गई थी वो वापस लौट आए।
सर, जो अतिक्रमण हो रहा है वो गोचर भूमि बताई जा रही है, तो ग्रामीणों का इस तरीके से है कहना कि अतिक्रमण अगर राजस्व विभाग अगर हटाना चाह रहा है तो पूरे में हटाए और आगे से जहाँ से रोड प्रारंभ हो रहा है वहाँ से अतिक्रमण हटाए, अकेले व्यक्ति पर क्यों इस तरीके से?
अकेले व्यक्ति का नहीं है ऐसा। देखिए, जैसा अतिक्रमण है वो धीरे धीरे प्रक्रिया के अधीन ही हटाया जाता है। ऐसा नहीं है कि हम रातों रात कोई पूरा गांव का अतिक्रमण हटा दें या ऐसा है। ये तो प्रक्रिया होती है और एक एक करके ही हटाए जाते हैं। तो ऐसा जो गांव का कहना मैं नहीं मानता कि ऐसा कोई हमने किसी को टारगेट किया, और इसका तो 91 करके आदेश बहुत पूर्व में हो चुका था।
अभी अपन बात करें गोचर भूमि में और भी परिवार वहाँ रहते हैं, कितने लोगों को प्रशासन ने नोटिस वगैरह दिया है सर इस मामले में?
देखिए, अभी प्रशासन ने नोटिस किसी को नहीं दिया है क्योंकि ये भी प्रकरण पुराना था और उसमें गोचर में दुकान की कार्रवाई जब दुकान बना रहे थे उसी समय उस व्यक्ति को नोटिस दे दिया गया था, उसके बावजूद उसके द्वारा निर्माण पूरा किया गया। तो पूर्व तहसीलदार जी जो थे उन्होंने उसका अतिक्रमण से बेदखल करने के आदेश दिए हुए थे।
आज जो ग्रामीणों के द्वारा और जो परिवार था वहाँ पर उनके द्वारा ही विरोध किया, केवल इसी कारण किया गया था कि वह अकेले पर कार्रवाई हो रही है। अगर कार्रवाई प्रशासन को करनी है तो सभी पर करे, समानता से करे।
देखिए, एक साथ इतना बड़ा अतिक्रमण हटाना व्यवहारिक भी नहीं होता है कि आप सौ घरों को एक दिन में करें। इसके लिए पूरी प्लानिंग और पूरा उच्च अधिकारियों से अनुमति जैसी कई चीज़ों की आवश्यकता होती है। तो गांव वालों की तो मांग ये रह सकती है कि सबका हटाया जाए। हाँ, सबको हटाएंगे हम, लेकिन हटाना तो एक के बाद एक ही पड़ेगा। इस तरीके से तो नहीं हो सकता कि हम आज जाते ही सौ घर तोड़ डालें एक साथ।
अब प्रशासन जिस तरीके से आज बेरंग लौटा अतिक्रमण हटाने से, अब आगे की प्रक्रिया क्या रहेगी प्रशासन की?
देखिए, हम पुनः उन्हें नोटिस देंगे और विधिवत जो भी प्रक्रिया हमें अपनानी है उस व्यक्ति के विरुद्ध हम अपनाएंगे और इस कार्रवाई को भविष्य में जब कानून व्यवस्था का ध्यान रखते हुए और दोबारा प्रयास करेंगे।
तो ये थे हमारे साथ नारायणपुर तहसीलदार रामचंद्र जी, जो बता रहे हैं अपना पक्ष पूर्ण रूप से यहाँ पर रखा कि किस तरीके से प्रशासन वापस लौटा, क्या कारण रहा। कैमरामैन मुरारी के साथ मैं बिंटू कुमार, देखते रहिए Bintu Ki Nazar.